इसमें आपको 12 प्रकार की आगे वाली स्पीड, वहीं 12 प्रकार की पीछे वाली स्पीड भी मिल जाती हैं। सटल शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है। वहीं चवालीस एच की PTO पावर के साथ में आपको 540 स्टैंडर्ड आरपीएम और ऑप्शनल में आप रिवर्स PTO भी ले सकते हैं। कि इस tractor पर आपको कई ऐसे एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं जो कि इस tractor को काफ़ी खास बना देते हैं। दोस्तों, इस tractor पर आपको फीचर्स के हिसाब से इसकी प्राइस बहुत ही कम मिलती है, जिसके चलते एक मीडियम किसान भी बड़े आसानी से इस tractor को ले सकता है। दोस्तों, इसमें आपको गियर शिफ्टिंग के लिए काफ़ी स्मूथ गियर बॉक्स मिल जाता है, जो कि आप फुल स्पीड पर भी अपने tractor गियर बड़े आसानी से बदल सकते हैं। अगर बात करें इसके फ्रंट एक्सल की, तो फ्रंट एक्सल आपको काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाता है, जो कि नॉन एडजस्टेबल आपको स्टेट टाइप का दिया गया है। हम आपको दिखाना चाहेंगे, ये आप देख सकते हैं। और दोस्तों, इसके फ्रंट बम्पर पे आपको काफ़ी ज़्यादा वेट मिल जाता है, जिसके चलते आप ट्रॉली वगैरह में इस tractor का यूज़ बड़ी आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी बम्पर पर आपको हिच मिल जाता है। अगर आपका tractor कहीं फंसता है तो आप दूसरा tractor अटैच कर कर अपना tractor बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। अगर बात करें साइड प्रोफाइल की, तो डोजर वगैरह लगाने के लिए आपको इसमें देख सकते हैं सिस्टम मिल जाता है, ताकि आप कोई भी इम्प्लीमेंट बड़ी आसानी से लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसके फ्रंट टायर साइज़ की, तो फ्रंट टायर आपको मिल जाता है सात पचास सोलह का, ये आप देख सकते हैं, जो कि tractor के कैटेगरी के हिसाब से इस tractor का टायर बहुत ही बड़ा दिया गया है। अगर बात करें इसके कुछ और भी फीचर्स की, तो इसमें आपको डबल डबल टेंडम पंप दिए गए हैं, जो कि एक पंप आपको हाइड्रोलिक के लिए दिया गया है और एक पंप आपका स्टीयरिंग के लिए मिल जाता है। दोनों पंप अलग अलग होने से मेंटेनेंस कॉस्ट घट जाती है और लॉन्ग लाइफ सर्विस देते हैं। दोस्तों, अगर बात करें इसकी सेल्फ मोटर की, तो इसमें आपको ढाई किलो वाट बारह वोल्ट की सेल्फ मोटर दी गई है, जो कि इसमें काफ़ी बड़ी सेल्फ मोटर मिल जाती है। दोस्तों, tractor की हाइड्रोलिक बेहतर तरीके से सेंसिंग के साथ में वर्क कर सके, इसके चलते कंपनी ने इसमें आपको हाइड्रोलिक फिल्टर काफ़ी बड़ा दिया है, जिससे कि आपकी हाइड्रोलिक की सेंसिंग और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाए और आप हाइड्रोलिक वाला काम बड़ी आसानी से सेंसिंग के साथ में कर सकें। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, इस tractor पर आपको एडवांस टेक्नोलॉजी की सेंसिंग मिल जाती है। हम वीडियो पर आगे बात करेंगे। अगर बात करें इसके पंप की, तो इसमें आपको माइकोबॉस का इनलाइन पंप देखने को मिल जाता है, जो कि यह tractor तीन सिलेंडर इंजन के साथ में दिया गया है। अगर बात करें इसके एचपी की, तो कंपनी इसे बावन एचपी कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है और इसमें आपको 205 एनएम का हाई टॉर्क इंजन मिल जाता है। दोस्तों, इसमें tractor पर चढ़ने के लिए सिंगल पायदान दिया गया है, जो कि पायदान को काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाया गया है। इसमें आप सपोर्टिंग रॉड वगैरह काफ़ी ज़्यादा यूज़ की गई हैं। अगर बात करें प्लेटफॉर्म की, तो प्लेटफॉर्म आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन बनाया गया है। और अगर बात करें इसके क्लच की, तो इसमें आपको सिंगल एंड डबल क्लच मिल जाता है। दोस्तों, इंडिकेटर आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन डिजाइन की गई है, जो कि इसमें आपको डीआरएल सिस्टम दिया गया है। अगर बात करें इसके रियर टायर की, तो कंपनी इसमें आपको एम आर एफ का रियर टायर ऑफर कर रही है। वहीं अगर बात करें इसके टायर साइज़ की, तो इसमें आपको चौदह नौ अट्ठाईस का रियर टायर मिल जाता है।
दोस्तों, tractor पर काफ़ी ज़्यादा बड़ा टायर इसमें दिया गया है। वहीं दोस्तों, इस वीडियो पर हम रिव्यू कर रहे थे सोनालिका की तरफ से आने वाला टाइगर सीरीज में Sonalika Tiger डी आई पचास, जो कि कंपनी ने इसे बावन एच पी कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है। और दोस्तों, अन्य कैटेगरी के हिसाब से इस tractor की डीजल खपत बहुत ही कम मिलने वाली है, क्योंकि कंपनी ने इसे हैवी ड्यूटी माइलेज प्लस के साथ में लॉन्च किया है, जो कि इसमें काफ़ी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी का इंजन यूज़ किया गया है। दोस्तों, हमारे व्यूअर्स कृष्णा परमार ने हमें कमेंट किया था Sonalika Tiger की वीडियो बनाने के लिए, लेकिन इन्होंने कोई मॉडल नहीं लिखा था, तो हमने यह वीडियो उन्हीं की कमेंट के आधार पर अपलोड किया है। अगर आपको भी किसी tractor का वीडियो चाहिए, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपकी कमेंट का वीडियो अपलोड करने की। तो इसमें आपको डबल क्लच की ब्रांडिंग और 2000 किलोग्राम के लिफ्ट कैपेसिटी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और आगे देखें तो आप देख सकते हैं मल्टी स्पीड सटल टीच का गियर बॉक्स इसमें मिल जाता है, जो कि यह tractor आपको सटल शिफ्ट गियर बॉक्स के साथ में आता है और oil immersed multi disc brake की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, tractor ज़्यादा माइलेज देने वाला है, तो आप देख सकते हैं हैवी ड्यूटी माइलेज प्लस की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है। टाइगर डी आई पचास कंपनी ने इसे बावन एच पी कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है और इसमें आपको 205 एन एम का हाई टॉर्क इंजन दिया गया है। इसमें ब्रांडिंग भी आप देख सकते हैं, इसमें आपको मिल जाती है। आगे अगर बात करें ब्रेक की, तो इसमें आपको oil immersed multi disc brake देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी शानदार ब्रेक दिया गया है। वहीं अगर बात करें पैर की रेस की, तो पैर की रेस का डिज़ाइन आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन मिल जाता है। मुझे तो काफ़ी पसंद आया, आपको कैसा लगा आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। अगर बात करें मडगार्ड की, तो मडगार्ड आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी ड्यूटी दिए गए हैं और पैसेंजर बैठने का पूरा ख्याल रखा गया है। इसमें ग्रिप वगैरह दी गई हैं। सीट के आगे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है। इसका प्लेटफॉर्म भी आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर बनाया गया है। साइलेंसर का देख सकते हैं काफ़ी पतला किया गया है ताकि इसकी आवाज़ को काफ़ी अच्छा बनाया जा सके।
इसी के चलते
साइलेंसर थोड़ा सा लंबा किया गया है, ये आप देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं tractor का लुक एक बार और दिखाना चाहूँगा। आप लोग का बहुत सा कमेंट रहता है कि tractor आप दिखाते नहीं हैं, तो आप देख सकते हैं फ्रंट में सोनालिका का ये लोगो देखने को मिल जाता है और टाइगर का लोगो भी दिया गया है। अगर बात करें इसकी हेडलाइट की, तो आपको इसमें डीआरएल सिस्टम के साथ में हेडलाइट मिल जाती है, जो कि इसकी हेडलाइट कार की तरह डिज़ाइन की गई है। अगर बात करें साइड की, तो साइड में भी आप देख सकते हैं ये स्टिकर वगैरह दिए गए हैं। अगर बात करें इसके पैदान की, तो इसमें आपको सिंगल पैदान मिल जाता है और प्लेटफार्म कुछ इस तरह का बनाया गया है। अगर बात करें इसके ट्रांसमिशन की, तो इसमें आपको 12 प्रकार की आगे वाली स्पीड, वहीं 12 प्रकार की पीछे वाली स्पीड भी मिल जाती है। सटल शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है, यानी कि जिस स्पीड पर आपका tractor आगे दौड़ रहा है उसी स्पीड पर आप tractor को पीछे भी भगा सकते हैं।
ये आप देख सकते हैं हाई लो मीडियम वाला लीवर यहाँ पे दिया गया है और दोस्तों ये आप देख सकते हैं PTO का लीवर यहाँ पे दिया गया है। सीट इसमें आपको एडजस्टेबल दी जाती है ताकि आप बेड के हिसाब से आगे पीछे या ऊपर नीचे कर सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इस साइड की तो इस साइड भी आप देख सकते हैं हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर मिल जाते हैं, पोजीशन कंट्रोल लीवर और ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर, जिससे हाइड्रोलिक को आप बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। वन टू थ्री फोर वाला लीवर यहाँ पे दिया गया है। अगर बात करें स्टेयरिंग की तो स्टेयरिंग देख सकते हैं काफ़ी छोटी बनाई गई है और स्टेयरिंग भी थोड़ी सी मोटी बनाई गई है। स्टेयरिंग कार की तरह बिल्कुल डिजाइन की गई है और सोनालिका की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है स्टेयरिंग के ऊपर। अगर बात करें इसके डैशबोर्ड की तो डैशबोर्ड हम आपको दिखाना चाहेंगे। कार की तरह बिल्कुल डिजाइन किया गया है, जो कि सोनालिका का लोगो इसमें भी मिल जाता है। सब कुछ आपको एनालॉग टाइप में दिया गया है, बाकी हावर्स मीटर आपको डिजिटल में मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतर इसके डैशबोर्ड को डिज़ाइन किया गया है और लाइट वगैरह कंट्रोल यहाँ पे मिल जाते हैं साइड में ही, और साइड में ही आपको हजार्ड लाइट का स्विच मिल जाता है, लाइट यहाँ से चालू कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, इसमें आपको सटल शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाता है, तो सटल शिफ्ट का लीवर यहाँ पे दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों tractor के पीछे और दिखाते हैं पीछे का लुक। तो tractor का लुक पीछे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है। रात में काम करने के लिए आपको हेलोजन टाइप की हेडलाइट मिल जाती है और सिंगल नंबर प्लेट दी गई है। दोस्तों इसमें आपको company fitted double distributor valve मिल जाता है और एक डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व का आपको ऑप्शनल मिल जाता है, आप यूज़ कर सकते हैं। इसका लीवर कंपनी फिटेड दिया गया है, जो कि सीट के पीछे आपको साइड में ही मिल जाता है। लेज़र लेवलर या कोई भी इम्प्लीमेंट आप बड़े आसानी से चला सकते हैं। अगर बात करें इसके लिंकेज की तो इसमें आपको थ्री पॉइंट लिंकेज मिल जाते हैं ऑटोमेटिक सेंसिंग के साथ में, जिससे आप टॉप लिंक को बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसके लोअर लिंक की तो लोअर लिंक आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी ड्यूटी मिल जाती है, जो कि इसकी लोअर लिंक पर आपको जैक सिस्टम दिया गया है। अगर बात करें इसकी रियल एक्सल की तो इसमें आपको डबल इनबोर्ड रिडक्शन टाइप का रियल एक्सल देखने को मिल जाता है, जो कि पुरानी टेक्नोलॉजी का एक्सल इसमें दिया गया है। अगर बात करें इसके हिच की तो इसका हिच हम आपको दिखाना चाहेंगे, जो कि काफ़ी हैवी ड्यूटी दिया गया है, एडजस्टेबल पॉइंट के साथ में मिल जाता है। वहीं चवालीस एच पी की PTO पावर के साथ में आपको 540 स्टैंडर्ड आरपीएम और ऑप्शनल में आप रिवर्स PTO भी ले सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके लिफ्ट कैपेसिटी की तो इसमें आपको 2000 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इसकी लिफ्ट कैपेसिटी कंपनी ने दिया है। तो दोस्तों ये था Sonalika Tiger D I पचास बावन एच पी कैटेगरी के अंदर कंपनी ने इसे लॉन्च किया है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी भी दबा दें ताकि अगली वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहे।